Hey guys, welcome you all once again और आज के इस वीडियो में हम लोग at Mega8 के interrupts के बारे में बात करेंगे इस सी इसको हम लोग पहले technically समझेंगे और उसके बाद में आप लोगों को एक daily life का example लेके समझाने की कोशिश करूँगा तो चलिए हम लोग इसको शुरू करते हैं सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करेंगे what is interrupt? interrupt है क्या? देखिए, interrupt basically एक signal है जो के hardware या फिर software के through generate होता है और जब भी ये signal हम लोगों का generate होगा ये program के जो normal flow को है इसको suspend करता है कुछ time के लिए जब भी हम लोगों का interrupt signal generate होगा हम लोगों का जो micro controller है जो भी ongoing instruction है उसको पहले execute करेगा और उसके बात उसको वहीं पर pause कर देगा और उसी बीच में हम लोगों का जो ISR है वो execute होना start हो जाएगा अब यहाँ पर ISR के हैं देखिए ISR आप लोगों का interrupt service routine है या फिर इसको हम लोग interrupt handler भी बोलते हैं ISR basically set of instructions contain करता है जो की हम लोगों के micro controller के द्वारा execute किया जाता है जब भी हम लोगों का कोई interrupt generate होता है और यहाँ पर आप लोगों का एक चीज़ ध्यान दी नहीं है कि जो different interrupts होंगे हम लोगों के उनके लिए उसके different ISR होते है Secondly हम लोगों के interrupts के corresponding जो भी ISR है उसका एक particular address होता है और यह जो address है यह हम लोगों के program memory में कहीं पर locate होता है और इस इसको हम लोग interrupt vector के नाम से भी जानते हैं तो देखिए जैसे ही हम लोगों का कोई interrupt handle होगा उसके बाद अगेन हम लोगों का micro controller जो normal flow था उसको resume कर देगा तो यह इसका basic concept है इस इसको हम लोग block diagram के थूँ एक बार समझने की कोशिश करते हैं यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यह हम लोगों का main program है और इसके बीच में हम लोगों के interrupt जो है वो trigger हो रहे हैं अगर interrupt trigger नहीं होता तो हम लोगों का main program है वो continuous ले चलता रहता बट इस case में यहाँ पर interrupt trigger हो रहा है तो देखिए जैसे हम लोगों का interrupt trigger हो रहा है हम लोगों का main जो है वो pause हो जाएगा और इसके बाद जो ISR में हम लोगोंने code लिखा होगा वो execute होगा और वो execute होने के बाद again हम लोगों का जो main program है वो resume हो जाएगा और फिट से अगर हम लोगों का कोई interrupt trigger होता है तो again सहीम चीज़ होगी पहले हम लोगों का यह जो है पाउज हो जाएगा उसके बाद अगेन हम लोगों का जो ISR में code है वो execute होगा और फिर हम लोगों का main जो है वो resume होगा तो इस इसको आप लोग block diagram के through easily समझ सकते हैं इसके बाद हम लोग बात करते हैं sources of interrupt की 8 bit AVR microcontrollers जो है वो दो types के interrupt sources provide करवाता है एक इसमें आप लोगों का है internal interrupt source और दुसरा है external interrupt source internal interrupts जो है वो हम लोगों के ADC timer counter या फिर user से associate हो सकते हैं और अगर हम बात करें external interrupts की तो हम लोगों के यहाँ पर कुछ पींस होते हैं जिनके तुरू हम लोग externally interrupt को generate कर सकते हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं int0, int1 और reset यह हम लोगों के कुछ external interrupt sources हैं इसके बाद हम लोग बात करेंगे interrupt vector table की देखिए अभी तक हम लोगों ने सिर्फ इसी चीज़ को discussion किया है कि हम लोगों का एक बार में एक अगर interrupt generate होगा तो हम लोगों का main program पहले stop हो जाएगा और उसके बाद हम लोगों का जो ISR में लिखा हुआ है वो चीज execute होगा और again फिर हम लोगों का जो यह main program है वो resume हो जाएगा बट यहाँ पर एक और case हो सकता है और वो case ही है कि हम लोगों के दो interrupts एक साथ trigger हो जाएए तो इस case में हम लोगों के interrupts की कुछ एक priority हम लोगों को set करनी होती है और वो चीज़ decide होती है हम लोगों के interrupt vector table से यहाँ पर सबसे first location में हम लोगों का reset है उसके बाद int 0 है फिर int 1 है so on हम लोगों के सारे interrupts हैं तो यहाँ पर basically होगा क्या जितना lowest हम लोगों का program address होगा उतनी ही ज्यादा higher priority का हम लोगों का यहाँ पर interrupt होगा तो देख सकते हैं आप लोग सबसे जो prior हम लोगों का है यहाँ पर reset है उसके बाद int 0 है फिर int 1 है suppose हम लोगों का int 1 और reset एक साथ trigger होता है तो उस case में हम लोगों का जो reset है वो सबसे पहले serve होगा क्योंकि इसका जो priority level है वो greater है as compared to int 1 तो interrupts को handle करते time आप लोगों को यह जो vector table है इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना है इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कुछ important bits की जो interrupt handling में useful हैं तो देखिए आप लोगों का यहाँ पर सबसे important जो register है वो sreg है इसको हम लोग status register भी बोलते हैं और इसका जो हम लोगों का 7th number का bit है यह most important है फिलाल interrupt के लिए तो सबसे पहले हम लोगों को करना क्या होता देखिए हम लोगों को interrupt को globally enable करना होता है जिसके लिए आप लोगों को यह जो 7th number का bit है इसको high करना पड़ेगा और फिलाल हम लोग embedded C को यहाँ पर use करने वाले हैं तो global interrupt को enable करने के लिए हम लोगों के पास एक function है SEI नाम से तो जैसे हम लोग इस function को यहाँ पर execute करेंगे वैसे ही हम लोगों का status register का 7th bit जो है वो set हो जाएगा इसके बाद हम लोगों के different interrupts के साथ associate दो bits होते हैं एक आप लोगों का इसमें interrupt enable bit है और एक आप लोगों का interrupt flag bit है इसमें interrupt enable जो bit है वो particular interrupt को enable यह फिर disable करने के काम आती है मतलब कि अगर आप लोग ADC के interrupt को use करना चाहते हैं तो आप लोगों को उसको पहले globally भी enable करना पड़ेगा और साथ ही आप लोगों को जो ADC है उसके interrupt को भी enable आपको करना पड़ेगा इसके बाद हम लोगों का interrupt flag bit तभी set होता है जब हम लोगों का कोई भी एक interrupt अगर करता है मतलब कि अगर मुझे ADC के साथ interrupt को use करना है तो सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर global interrupt को enable करना पड़ेगा उसके बाद जो local हम लोगों का interrupt है उसको enable करेंगे और जैसे ही हम लोगों का यहाँ पर ADC conversion complete होगा वैसे ही जो interrupt flag bit है वो खुद से set हो जाएगी इसके बाद हम लोगों बात करेंगे interrupt basically serve कैसे करता है बट उससे पहले आप लोगों को यहाँ पर दो चीज़ों को समझना होगा एक है program counter और एक है stack यहाँ पर हम लोगों का program counter जो भी next instruction हम लोगों की execute होनी है उसका address को store करता है वही हम लोगों का stack है वो basically जो भी हम लोगों की history है उसको store करता रहता है मतलब की जो भी आप लोगों की instructions fetch होई होगी वो आप लोगों की stack में store होती रहेंगी और जो latest आप लोगों की instruction फैच हुई होगी वो एकदम topmost layer में रहेगी तो अब समझ लेते हैं हम लोग यहाँ पर interrupt जो है वो कैसे हम लोगों का sub होगा देखें जब भी आप लोगों का interrupt trigger होगा सबसे पहले हम लोगों का जो microcontroller है जो currently हम लोगों की instructions चल रही होगी उसको complete करेगा और उसके बाद हम लोगों का status register का जो I वाला bit था मतलब 7th number का जो bit था उसको वो clear कर देगा मतलब की यहाँ पर हम लोगों का जो global interrupt है वो बंद हो चुका है इसके बाद यह क्या करेगा देखिए हम लोगों के program counter में जो भी next instruction का address था वो stack के topmost layer में store कर देगा इसके बाद interrupt के corresponding जो भी हम लोगों का interrupt vector है वो program counter में load होगा और इसके बाद microcontroller जो है corresponding ISR को execute कर देगा next step में ISR execute होते ही जो भी हम लोगों का address यहाँ पर stack में store था वो again program counter में load हो जाएगा और जो i bit थी वो हम लोगों की again enable हो जाएगी मतलब की हम लोगों का जो global interrupt था again वो यहाँ पर activate हो जाएगा और इसके बाद हम लोगों का जो microcontroller है वो अपने execution को वही से start करेगा जहाँ पर उसने अपने आपको छोड़ा था अब इसी चीज़ को हम लोग daily life के एक example से समझने की कोशिश करते है suppose कोई एक student है जो की morning में 10 a.m. से 12.30 p.m. तक studies करता है तो वो अपने room में बैट के studies कर रहा है और suppose करते हैं इसी बीच में उनकी mother आती है और mother उनको interrupt करती है basically रोकती है पढ़ाई करने से और बोलती है कि बेटा मेरा जो mobile है उसमें recharge खतम हो चुका और मुझे एक urgent call करनी है तो please एक बार मेरा जो mobile है उसको आप recharge कर दो तो आप करोगे क्या basically आप जो भी वहाँ पर काम कर रहे होंगे इसको वहीं पर रोक दोगे और अपनी mom का आप यहाँ पर mobile recharge करोगे और जैसे ही आप लोगों का यहाँ पर phone recharge हो जाएगा अगेन आप फिर अपनी studies में लग जाओगे तो यह आप लोगों का एक छोटा सा example है इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर दूसरा example है जहाँ पर हम लोगों के दो interrupts एक साथ अगर कर रहे हैं तो हुआ क्या देखिए यहाँ पर student जो है वो पढ़ाई कर रहा था और उसी बीच में mother आई और उन्होंने बोला बेटा mobile को recharge कर दो बट हुआ क्या उसी instant में वहाँ पर उस बंदे को एक call आई अपने friend के through ठीक है तो अब क्या हो गया यहाँ पर उसके पास दो interrupts हैं ठीक है तो according to priorities वो अपने इस काम को handle करेगा तो यहाँ पर फिलाल मैंने क्या किया पहले call attempt किया और उसके बाद फिर mother का जो phone था उसको recharge कि और अगेन उसके बाद फिर वो पढ़ाई में लग गया तो यह आप लोगों का daily life का एक example हो सकता है तो आज के लिए इतना ही I hope आप लोगों को इतनी चीज़े समझ आ गही होंगी अगर आप लोगों के कोई doubts हैं तो आप लोग मुझे comment box में लिख सकते हैं next video में हम लोग ADC के साथ interrupt को use करेंगे तो बने रहेगा आप लोग मेरे साथ बने रहने के लिए चैनल को subscribe जरूर करें अपने friend लोगों के साथ यार आप लोग जरूर शेयर करें जो इस technology को सीखना चाते हैं so thank you so much for watching जय हिंद जय भारत